हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी। आप सभी के लिए फिर से नई जॉब वैकेंसी का अपडेट लेकर आ गया हूं। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं विप्रो कंपनी के जॉब के बारे में। इस वीडियो में दोस्तों आपको डिटेल में बताया जाएगा कि विप्रो कंपनी में किस किस पोस्ट पर किस किस लोकेशन पे जॉब आया है, जॉब का ऑफिशियल प्रोफाइल, ऑफिशियल नोटिफिकेशन कैसे आपको मिलेगा, कैसे आपको निकालना है और कैसे आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, यानी कि कैसे आप लोगों को अप्लाई फॉर्म मिलेगा, कैसे फॉर्म भर के कैसे सबमिट करना है, पूरी की पूरी जानकारी दी जाएगी। क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, किस पद पे जॉब है, लोकेशन क्या होगा, पूरी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दिया जाएगा। सो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं, प्राइवेट कंपनी में जॉब ढूंढ रहे हैं तो इस वीडियो पे बने रहिएगा। और मैं आपको बता दूं, इस वीडियो में मैं आप लोगों को डायरेक्ट ऑफिशियल वेबसाइट पर ले जाऊंगा, यानी कि मैं आप लोगों को डायरेक्ट wipro.com की ऑफिशियल वेबसाइट पर ले जाकर बताऊंगा कि कैसे आपको यहाँ पे जॉब का डिटेल निकालना है, जॉब प्रोफाइल कैसे आपको निकालना है और कैसे आप लोग अप्लाई कर सकते हो। तो वीडियो बहुत ही कमाल का है, वीडियो पर बने रहना है, वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना है अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो, आप लोग जॉब नौकरी की तलाश कर रहे हो। बाकी आप लोग यहाँ पर भी देख सकते हैं विप्रो कंपनी में न्यू रिक्रूटमेंट आ गया है। जी हाँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं विप्रो कंपनी में लेटेस्ट जॉब आ गया है। बाकी डायरेक्ट आपका ज्वाइनिंग भी हो सकता है। सबसे अच्छी बात यहाँ पर यह है, यहाँ पे फ्री अप्लाई है। फ्री अप्लाई का मतलब यह है कि कोई भी फीस नहीं है। ऑल इंडिया के कैंडिडेट मेल फीमेल बोथ यहाँ पे विप्रो कंपनी में जॉब के लिए, नौकरी के लिए बिल्कुल फ्री में अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी चार्ज नहीं है, निःशुल्क में आवेदन कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपको अप्लाई करना सिखाया जाएगा, स्टेप स्टेप करके कैसे अप्लाई करना है, कैसे फॉर्म भरना है, कैसे सबमिट करना है, सब कुछ आपको इस वीडियो में सिखाया जाएगा। इसके साथ साथ दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑल इंडिया के लिए जॉब है, मेल फीमेल बोथ यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सो कैसे अप्लाई करना है, कैसे क्या करना है, चलिए मैं आपको आगे डेमो करके दिखाता हूँ। सबसे पहले करना क्या है, अगर आपको विप्रो कंपनी का जॉब का डिटेल निकालना है तो आप लोगों को यहाँ पे wipro.com की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। www.wipro.com यह है इसका ऑफिशियल वेबसाइट। इस वेबसाइट पे आने के लिए क्या करना है, सिंपल सा काम है, आप लोगों को अपने फ़ोन में कोई भी ऐसा ब्राउजर ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन करने के बाद सर्च बॉक्स में सर्च कर लेना है विप्रो, WIPRO। जैसे आप यहाँ पे विप्रो सर्च करोगे तो यहाँ पे टॉप पे वेबसाइट आ जाएगा www.wipro.com। इसी वेबसाइट पे आपको विजिट करना है, क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आप लोग यहाँ पे wipro.com की वेबसाइट पे आ जाओगे, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। दोस्तों यह है wipro.com की ऑफिशियल वेबसाइट। अब इस वेबसाइट पे आने के बाद क्या करना है, कैसे जॉब डिटेल निकालना है, मैं आपको बता देता हूँ। इस वेबसाइट पे आने के बाद सिंपल सा काम है, आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बहुत ही ईजी सा काम है। आप लोगों को यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 3 लाइन। यहाँ पर आप देख सकते हैं राइट साइड में आपको यहाँ पे 3 लाइन का बटन मिलेगा, 3 लाइन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे 3 लाइन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मल्टीपल लेबल आ जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं। सो हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे विप्रो कंपनी का जॉब का डिटेल देखना है। सो इसके लिए दोस्तों हमें यहाँ पे क्लिक करना होगा पांचवें लेबल पे। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे पांचवें बटन पे आपको मिलेगा कैरियर का लिंक, इस पे आपको क्लिक करना है। मैं आपको बता दूं कि चाहे वो जियो कंपनी हो, चाहे वो विप्रो कंपनी हो, अदानी कंपनी हो या फिर कोई भी कंपनी हो, सभी कंपनी का जॉब जो होता है वो उनके ऑफिशियल वेबसाइट के कैरियर के पेज पे ही अपडेट किया जाता है, जॉब के पेज पे ही अपडेट किया जाता है। सो हमें यहाँ पे विप्रो कंपनी का जॉब का डिटेल निकालना है। सो इसके लिए दोस्तों हमें यहाँ पे कैरियर के बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों हम यहाँ पे कैरियर्स के लिंक पे क्लिक करेंगे तो हम लोग रीडायरेक्ट हो जाएंगे एक न्यू पेज पे। ठीक है, यहाँ पे आपको कैरियर के लिंक पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करोगे तो आप लोगों के सामने ऐसा पेज आ जाएगा।
जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अब इस पेज पे आने के बाद क्या करना है, बहुत ही सिंपल सा काम है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको एक सर्च का आइकॉन मिलेगा, इस सर्च के आइकॉन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे सर्च के बटन पे क्लिक करोगे तो आप लोग रीडायरेक्ट हो जाओगे जॉब के पेज पे, जहाँ पे आपको विप्रो कंपनी के मल्टीपल ओपनिंग देखने को मिल जाएंगे, जो कि आप देख सकते हैं। टोटल दोस्तों यहाँ पर 1880 रिजल्ट है, यानी कि 1800 से ज़्यादा यहाँ पे जॉब ओपनिंग निकाला गया है विप्रो कंपनी का। जैसा कि देख सकते हैं आउट ऑफ कंट्री का भी यहाँ पे जॉब है, वर्ल्ड वाइड का यहाँ पे जॉब आपको देखने को मिल जाएगा। सो अब यहाँ पे आने के बाद सबसे पहला काम यह है कि आप लोगों को यहाँ पे कंट्री सेलेक्ट कर लेना है, ताकि आपको आपकी कंट्री का ही जॉब देखने को मिले। तो यहाँ पे हम इंडिया सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही दोस्तों हम यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर लेंगे तो जो इंडिया के अंदर रिक्रूटमेंट है वो हमें देखने को मिलेगा। इंडिया के अंदर दोस्तों टोटल 800 जॉब यहाँ पे निकाला गया है, 800 यहाँ पे जॉब ओपनिंग है, जो कि आप देख सकते हो। एसोसिएट का जॉब है, कर्नाटका बेंगलुरु लोकेशन का जॉब है। एसोसिएट एनालिस्ट का जॉब है, गुरुग्राम हरियाणा का जॉब है। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हो ऐसे ऐसे करके मल्टीपल यहाँ पे जॉब निकाला गया है। सो अब इस पेज पे आने के बाद जॉब प्रोफाइल कैसे निकाल के कैसे अप्लाई करना है मैं आपको बताऊंगा। बस इससे पहले मैं आपको और भी कुछ डिटेल दे दूं जो कि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ में आएगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पे दो बॉक्स है। अब इन बॉक्स का क्या काम है मैं आपको बता दूं। फर्स्ट वाले बॉक्स में आप जॉब का टाइटल, जॉब का डिटेल देके आप जॉब सर्च कर सकते हो। सेकंड में आप लोकेशन देके सर्च कर सकते हो। बाकी नीचे की तरफ फिल्टर है जो कि मैंने आपको यूज़ करके दिखा दिया। यहाँ पे मैंने कंट्री सेलेक्ट किया है, जिस कंट्री का आप जॉब ढूंढ रहे हो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे स्टेट है, स्टेट का मतलब आप किस स्टेट में जॉब ढूंढ रहे हो। इंडिया के अंदर जो भी स्टेट है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि कर्नाटका, महाराष्ट्र, तेलंगाना आपका हो गया, हरियाणा हो गया, दिल्ली हो गया, वेस्ट बंगाल, केरला, गुजरात, ऐसे ऐसे करके अलग अलग यहाँ पे स्टेट आपको देखने को मिलेंगे। तो आप अपना स्टेट सेलेक्ट कर सकते हो किस स्टेट में आप जॉब ढूंढ रहे हो। सिटी भी सिलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो ये फिल्टर है, अगर यूज़ करना है तो कर लेना। बाकी नीचे की तरफ आपको लेटेस्ट जॉब ओपनिंग देखने को मिलेगा जो कि अभी हाल फिलहाल के डेट में अपडेट किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सब जॉब अभी इसी महीने में अपडेट किया गया है, 12 मई का है, 13 मई का है, आज की डेट को भी अपडेट किया गया है एसोसिएट का जॉब, जो कि आप देख सकते हो। सो अगर आपको इनमें से किसी भी पोस्ट का आपको डिटेल निकालना है, जॉब का डिटेल निकालना है, तो आपको उस पर क्लिक करना होता है। मैं आपको डेमो के लिए, एजुकेशन के लिए दिखाता हूँ कि कैसे जॉब प्रोफाइल निकाल के कैसे अप्लाई करना होता है। तो सबसे पहले हम सेलेक्ट करेंगे कि हमें किस पोस्ट पर अप्लाई करना है, किस पोजीशन का डिटेल निकालना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एसोसिएट का जॉब है। अगर इसे हमें अप्लाई करना है, इस पोस्ट पे हमें अप्लाई करना है, इस पोजीशन का डिटेल देखना है कि हम इस पे एलिजिबल हैं या नहीं है, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों हम यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे तो इस पोजीशन का, इस पोस्ट का जॉब का ऑफिशियल प्रोफाइल यहाँ पर आ जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं। यह है इसका ऑफिशियल प्रोफाइल। इस जॉब प्रोफाइल में आपको अधिक से अधिक जानकारी मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं जॉब का टाइटल है, लोकेशन है, कैटेगरी है और जॉब का डिस्क्रिप्शन यहाँ पर है, जो कि आप देख सकते हो। सारा डिटेल यहाँ पे मेंशन है जो कि आपको अच्छे से रीड कर लेना है। क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, स्किल क्या क्या जरूरी है, सब कुछ यहाँ पे दिया गया है, जो कि आपको अच्छे से ध्यान से रीड कर लेना है। और अगर आप एलिजिबल हैं, आप ये सब डिटेल पढ़ते हो और अगर आप एलिजिबल हो, अप्लाई करना चाहते हो, तो अप्लाई करने के लिए सिंपल सा काम है। यहाँ पे मिलेगा आपको अप्लाई का बटन, जो कि आप देख सकते हो। इस अप्लाई के बटन पे आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो। जैसे आप यहाँ पे अप्लाई के बटन पे क्लिक करोगे तो आप लोग रीडायरेक्ट हो जाओगे एक न्यू पेज पे, जैसा कि अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब इस पेज पे आपको अपना जीमेल एड्रेस यहाँ पे एंटर करना है, ठीक है। यहाँ पे आपका जीमेल मांगा जाएगा, तो जो आपका जीमेल है यहाँ पे ऐसा एंटर करके यहाँ पे इसका पॉलिसी है जो कि आप यहाँ पे टिक करना, और नीचे की तरफ आपको मिलेगा एक बटन नेक्स्ट का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे तो आप लोगों के सामने एक अप्लाई का फॉर्म आ जाएगा, यानी कि आवेदन फॉर्म आ जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं। ये फॉर्म है, इस फॉर्म को आप लोग भर के अप्लाई कर सकते हो। कैंडिडेट प्रोफाइल अपडेट करके आप अप्लाई कर सकते हो बिल्कुल आसानी से। अब इस फॉर्म को कैसे भरना है, सिंपल सा काम है। यहाँ पे आपको अपना CV upload करना है, प्रोफाइल पिक्चर अपलोड करना है, क्रिएट ए लॉगिन डिटेल, मतलब आप यहाँ पे अपना लॉगिन डिटेल दे सकते हो, login user name, login password दे सकते हो। और यहाँ पे दोस्तों इंटर your information, आप अपना यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दोगे, जैसे कि आपका first name, middle name, last name क्या है, फ़ोन नंबर आपको सिलेक्ट करना है, टाइप करना है, कंट्री कोड सेलेक्ट कर लेना, मोबाइल नंबर क्या है, और यहाँ पे अपना 10 डिजिट का नंबर देना है। फिर यहाँ पे एड्रेस, तो आपको अपना एड्रेस सेलेक्ट करना है, ठीक है, होम या अदर जो भी है, आप यहाँ पे अपना एड्रेस, कंट्री, स्टेट सब कुछ यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। जो भी आपका कंट्री है, जो भी आपका स्टेट है, सब कुछ यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है, पिन कोड भी देना है। बाकी नीचे की तरफ और भी आपसे डिटेल मांगा जाता है, आपके क्वालिफिकेशन के बारे में, आपके एजुकेशन के बारे में, कॉलेज एजुकेशन के बारे में, नेशनलिटी के बारे में, एक्सपीरियंस के बारे में, सारा डिटेल यहाँ पे आपको देना होगा, जो भी आपके पास है, जो भी आपको पता है। टाइम जोन भी सिलेक्ट कर लेना है, टाइम जोन भी सिलेक्ट कर लेना है। तो ये सब आपको सिलेक्ट करना है, फिलअप करना है, भरना है। और लास्ट में यहाँ पे मिलेगा सबमिट प्रोफाइल का बटन, जिस पे आप क्लिक करके ये जो प्रोफाइल है इसे अपडेट कर सकते हो। अपडेट होने के बाद आप किसी भी पोस्ट पे क्लिक में अप्लाई कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। सो इसी प्रकार से आप लोगों को यहाँ पे विप्रो कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई करना है, आवेदन करना है, सब कुछ मैंने डेमो के लिए बताया, ऑफिशियल वेबसाइट पे ले गया और डायरेक्ट आपको बताया है। बाकी कोई भी डाउट है तो कमेंट करके जान सकते हो। एंड मैं आपको बता दूं कि विप्रो कंपनी में मल्टीपल ओपनिंग है, तो सबसे पहले आप देख लो कि आप किस पोस्ट पे एलिजिबल हो, आप जिस पोस्ट पे अप्लाई कर रहे हो आप उस पर एलिजिबल हो या नहीं हो, तभी अप्लाई करिएगा। बाकी आप लोग यहाँ पे जॉब के पेज पे, कैरियर के पेज पे विप्रो कंपनी के मंथली वीकली विजिट कर सकते हो। जब भी आपको आपके लायक जॉब देखने को मिलेगा जरूर अप्लाई करिएगा। बाकी जाते जाते जरूरी जानकारी दे दूँ, कभी भी अगर आपको कोई कॉल या फिर मेल आए और वहाँ पे बोला जाए विप्रो की तरफ से बोल रहे हैं, आप हमें इतना पेमेंट करो, आप OTP बताओ, डायरेक्ट जॉब मिल जाएगा, डायरेक्ट भर्ती हो जाएगा, तो इन सब झांसों में आके किसी को कोई भी पैसा नहीं देना है, ना तो किसी भी प्रकार का OTP का लेन देन करना है। उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलेंगे किसी नए जॉब अपडेट में, तब तक के लिए बाय बाय।